कैसे हो मेरे होटल लारे दोस्तों मैं हूँ आपका हो शेफ धीरज आज इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे वाइन के बारे में रेड वाइन वाइन और आपको कुकिंग में कैसे उनको यूज करना है क्योंकि हम लोग जब भी स्टुडेंट्स होते हैं और हमने घर में कभी अपने वाइन के साथ कुकिंग नहीं की होती है तो हम लोग होटल में जाके या इंस्टूट में जाके कन्फ्यूज हो जाते हैं कि मैं मेरे पास एक चिकन है तो मैं इसमें क्या रैड वाइन डाल दू मेरे पास मच्छी है तो मैं कैसमें वाइट वाइन डाल दू या मेरे पास कोई beef या lamb है तो मैं इसमें ब्रैंडी डाल दूँ तो यह सारे confusions हमारे दिमाग में रहते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको वाइन के बारे में कि आपको कैसे आपको यह जज करना है कि आपको किस मीट में या किस सीफूद में रेड वाइन वाइन या कुछ और यूज करना है बहुत ही सिंपल तरीके होते हैं और एक कोश्चन और होता है दिमाग में कि वाइन को हम लोग कब डाले पहले डाले या बाद में डाले जिससे कि उसका टेस्ट खाने का हमारे अच्छा हो बेसिकली मोटो आपके दिमाग में रहते हैं तो इस वीडियो में आपके सारे कोश्चन का आंसर आपको मिल जाएगा और आपका बहुत सारा कन्फीजन दूर हो जाएगा और आप लोगों में से जो भी वीडियो को पहली बार देख रहा है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना लाल व वीडियो जो भी अप्लोड होंगे वो डाल दूँगा आप चाहे तो मुझे दूसरे सोसल मीडिया प्रेटफॉर्म पे भी फॉलो कर सकते हैं और मेरी पुरानी लंबी वीडियो हैं राउंड दो सो पचीस से ज्यादा है आप उन्हें जाके देखिए आपके होटल इंडस् करूँगा तो चलिए रेड वाइन वाइट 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 वा ग्रेप कम फर्मेंट होते हैं तो उस स्टेज पे जो वाइन प्रियूस की जाती है वह होती है वाइट वाइट वाइन और जब जो हमारे ग्रेप होते हैं चाहे काले हो चाहे सफेद हो वह जादा फर्मेंट हम जब कर देते हैं तो उससे बनती है हमारी रेड वाइन तो रेड में मुझेट में क्वाइन ऐन çutz 56 या मैं चिकन में कौन सी वाइन यूज करो तो सबसे पहले आपको अपने जो भी आइटमस उनका गलर देखना घडिखना होगा जैसे कि मान लिजए आपके पास डिकन Πरिण है तो आप इसमें वाइन ब्रैंडी या फिर आपके शैंपिन तो आप यहां पर रेड वाइन का यूज कीजिए क्योंकि दोनों के कलर आप वाइट मीट में अगर हम रेड कलर का कुछ डालेंगे तो उसका थोड़ा कलर अजीब सा थोड़ा फ़नी टाइप से हो जाता है तो जो उन से कलर का मीट है आपको उस कलर की वाइन यूज करनी है तो दूसरा भी जो कोशन रहता है आपके दिमाग में उसका भी आपको हल मिल गया अब ऐसा क्यों हम लोग करते हैं बेसिकली यही इसलिए ही किया जाता है जो आपकी जो रेड वाइन होती है वो ज्यादा मैच्यॉर होती है मैच्यॉर मतलब की उसको ज्यादा टाइम लगता ह बनने के लिए आपकी जो कंपनीज वोगी या आपफेक्री जी बोल दीजे या वाइन याड वो के भी μहलता है वह ज्यादा मैच्यॉर होता है ऐसी चीजे जो की काफी ज़्यादा समय लगाती है पकने में या बहुत ज़्यादा जब उनकी एज हो जाती है तब हम लोग उनको खाते हैं या उनका मीट काफी हार्ड होता है इसके विपरीत अगर हम देखें फिश चिकन आपका या फिर आपका पोर्ख के अच्छे अच्छे पीसिस हो गया आपके और वाइट मीट में आपकी और भी चीजे आ जाती हैं आपका ड़क आ गया टर्की आ गया ऐसे मीट जो की थोड़े सॉफ्ट होते हैं अगर हम लोग कं आपको बढ़ जाता है तो अब आपको कलर का पता चल गया किस कलर में कौन सी वाइन यूज करनी है अब वाइन को हम लोग किस टाइम पर यूज करें शुरू में या आखिर में मान लीजिए आपने एक सॉस रेडी कर दिया है सॉस आपका बिल्कुल रेडी है अब आप चा ना बाल देंगे आखिर में तो आपकी जूस है उसका सबसे पहले तो जसकी कंसिस्टंसी यह सॉस के आपने सोचा था कि इतनेमें विल्कुल सॉस गाडा है वो डालने से आप की जो सौस की consistency बिगड़ जाएगी वो पतला हो जाएगा यह कोई है जो आणे पतला है और अप उसमें wine डालना चाहते हैं反 curse Advents यह कोईभी wine डालना चाहते है तो वह और ज्रक्तला हो जाएगा जो उसका जो consistency विगड़ तो आपको wine इसमें clear हो गया है कि आपको wine सुरु में डालना है लेकिन सुरु में कब डालना है और कैसे डालना है अब हम लोग इसके बारे में बात करेंगे wine को जब भी आप लोग use करें चाहे red हो चाहे white हो तो आप उसको पकाना पडता है मान लीजे जैसे कि हमारे पास आधा लीटर वाइन है तो हम उसको रिड्यूस करते हैं हम लोग वाइन को रिड्यूस कर रहे हैं reduce होने से क्या होता है? जितना भी alcohol उसके अंदर होता है जिससे की हमें नशा होता है वो सारा आपका धुए में आपके भाप में उड़ जाता है जो last में जो चिर्फ उसके अंदर बसता है बहुत कम मातरा में आप बहुत चाहे तो आप बिल्कुल भी reduce कर सकते हैं वो आपका wine का होगा grapes का होगा और वो बहुत ही ज्यादा flavorful होगा वो concentrated flavor होगा आपका आपके खाने के लिए तो इसको आप लोग use कर सकते हो अपने खाने के अंदर sauce के अंदर आपके food के अंदर sauce, soup जो भी आप लोग बना रहे हैं पर इसके अलावा जब आप लोग raw wine को use करते है, raw wine का मतलब है कि मेरे मेरे से कहने का मतलब कि आपने chicken roast करना है आपने एक marination बना लेना है उसमें आपको wine reduce करने की जुरोत नहीं है क्योंकि जो जब यह आप यह marination बना रहे हैं इसके अंदर आप जो raw wine डाल रहे हैं या normal wine डाल रहे हैं उसके बाद आपको इस marination को लगा से आपकी wine से related सारी queries दूर होगी होंगी इसमें मैं थोड़ा आपको brandy का भी थोड़ा बता देता हूं इसका साथी brandy का जो हमारा जो temperature होता है cooking temperature अगर बोलीजे या उसका temperature बोलीजे बहुत ही जल्दी होता है जल्दी होने से मतलब ही अगर आपको गरम करेंगा तो बहुत सॉस में यूज करते हैं इसके अलावा अगर आप मुझे बताईए कोई question है अभी मेरे दिमाग में तो आनी रहे है मुझे लगता है कि मैंने सब कुछ cover कर दिया है ऐसे ही interesting questions के लिए मुझे आप लीचे लिखिए मैं उनके answer देने की कोशिश जरूर करूंगा बाकी मुझे follow करते रहे और ऐसी interesting वीडियो को आप आगे शेर करते रहे जिए ताकि बाकी जो लोग है उनको भी इसके बारे में पता चल सके और उनको actual में चीजे क्या होती है पता लगे चलिए फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद